जहीं दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा National Defense Academy में डाइट के बारे में National Defense Academy में breakfast, lunch और dinner में बहुत सरे ऐसे foods हैं जिने सर्व किया जाता है एक वीडियो में सभी meal के बारे में बताना बहुत मुश्किल है इसलिए आज मैं आपको बताऊंगा, NDA के breakfast में कौन से foods हैं जो cadets को सर्व किया जाते हैं अगर आप non-wage काते हैं तो कौन से food दिया जाता है, अगर आप wage काते हैं तो कौन से आप choose कर सकते हैं सब जब पहले मैं आपको बता दू, NDA की जो training होती है उसमें cadet को पूरा दिन रगड़ा दिया जाता है साथ मोन अकडेमिक की पड़ाई भी करनी होती है तो इसलिए उसके शरीर में जो calories का demand होता है वो high रहता है इसलिए NDA में हर दिन तीन हजार से लेकर के साड़े तीन हजार कैलरी हर एक cadet को दिया जाता है ये कैलरी ज़्यादा और कम भी हो सकता है, cadet कितना खा सकता है इसके उपर ये depend करता है ये कोई cadet 4 रोटी खाता है तो उसके हिसाब से उसका कैलरी हो गया एक मिल में वहीं पर एक cadet अकर 8 रोटी खाता है तो उसका कैलरी उससे डबल हो गया तो इसलिए कैलरी का जो count है वो quantity के उपर जाज़तर depend करता है तेकिन एक रफ जो कैलरी जो minimum सब को खाना है वो है 3000 कैलरी cadet को हर दिन जो मेहनत करना पड़ता है उसके हिसाब से उसके खाने में अच्छी मात्रा में protein, fat और carbohydrate रहते हैं इसलिए हफते के अलग-अलग दिन breakfast अलग-अलग होता है इंडिये में सुभा पाँच बजे morning tea दिया जाता है उसके बाद साड़े आठ से लेकर के साड़े नौ के बीच में breakfast होता है मंडे की breakfast में अगर आप non-wage खाते हैं तो corn flour और wedge दालिया के साथ में आपको एक दिया जाता है और अगर आप wedge खाते हैं तो कबली चना, milk, toast, butter और jam दिया जाता है Wednesday के दिन जो non-wage खाते हैं उनके लिए boiled egg, साथ में भेज, उपमा और चटनी दिया जाता है और जो wedge काते हैं उसके लिए काला चना, दूद, toast, butter और jam दिया जाता है Thursday के दिन जो non-wage काते हैं उसके लिए masala, omelet, साथ में भेज, masala, सावो दिया जाता है और जो wedge काते हैं उसके लिए mutton masala, milk, toast, और butter दिया जाता है तो ये जो diet होता है, इसमें हर एक plate में 1000 से ले करके 1200 calorie होता है depend करता है कि वो cadet कितना खाता है लेकिन मैं आपको बता दू, एंडिये में food को waste करना अच्छी manners नहीं मानी जाती है food को अगर आप बार बार frequently waste करते हैं, seniors के दौर आपको punishment मिलने का भी chances रहता है और एंडिये में खाना भी खाने का एक अलग style, एक अलग manner होता है अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एंडिये में lunch में क्या दिया जाता है अगर आप non wage हो और wage हो तो उस वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेनोटिवेशन को प्रेस कर लिए जाहिंद वंदे मातरम